वैसे तो मूचे मर्दों की शान होती है लेकिन कुछ ऐसे भी लोग हैं जिनके लिए मूचे उनकी आनबान शान होती है ऐसे ही 12 बंकी में तैनात एक होमगाड है जिनकी ताफदर मूच उनके लिए सब कुछ है इनकी मूचों को देखते ही आप कहेंगे भई मूचे हो तो ऐसी हो सबसे खास बात ये है कि इनकी मूचों की चिंता यूपी सरकार को भी है यही वज़े है कि प्रेम सिंग को मूचों की देखबाल के लिए हर महीने सरकारी भत्ता मिलता है CM योगी भी Home Guard प्रेम सिंग की मूचों से काफी प्रवावित हो गए थे जिसके बाद साल 2019 से उन्हें हर मेने 1060 रुपे मूच भत्ता मिलने लगा 12 बंकी के नगर कोतवाली शेतर के मंच पुर्वा गाओं के रहने वाले Home Guard प्रेम सिंग को अपनी मूचों से बेहद लगाव है प्रेम सिंग 42 सालों से अपनी मूचों पर ताफ फेरते आ रहे हैं यहां तक की विभाग भी इन्हें अपनी मूचों को गुमावदार और कड़क रखने के लिए प्रतिमा 1060 रुपे का भत्ता देते हैं प्रेम सिंग साल 2019 से अपनी ताफदार मूचों की देखभार के लिए सरकार से भत्ता पा रहे हैं लकरों आलमबाग क्या है ट्रीनिक सेंटर में ट्रेनिक कर रहे थे तो बड़ा बाबु डिश्चर्टर से उनहीं वहीं रख्षे थे तो उनको देखें हमको भी सब बड़ी सब इसे हम भी रखा लिये और अब जब से इसको रखा है सब से हमको इसे सम्मान हर देजम मिलता ह तो अवरूत साहथ मिला इधार जब मुत्रमंत्री योगी नाची हुए तो हमको क्या पूरे परदेश सारे ओंगारों को संकित वह डीजी साहथ को तो सबको बुलाया गया और वहां गया तो हम सबको सम्मानित किया जिसमें हम तीन लोगों में कमपटीशन करवा दिया जो जो सरी से मोच सेफ टोटल टर्नाउट जिसका बिल्कुल अच्छा था जिसमें पर्थाम पर हम आये और सेकेंड पर आये जाती के और थार्ड पर आये बानाज के तभी से हमको इसका एलाउंस भत्ता मिलता है मोच रखने के लिए और तभी से मिल ला हाए